तैयार करिए कि आने वाली इस भर्ती के लिए आप अपने आप को कैसे तैयार करेंगे और किस तरह से कितने नंबर आपको लाने चाहिए और उस तरह से खुद की प्लानिंग को कैसे मॉडिफाई करने वाले हैं। तो चलिएगा इस शानदार सेशन की शुरुआत करते हैं और जानते हैं पूरा का पूरा रिजल्ट क्या रहा, कैसे रहा, पूरी जिंदगी को लेकर चलते हैं सीधा 2018 में और फ्लैशबैक में चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। आइएगा इस इवेंट को शुरू करते हैं कि अब आपके लिए क्या पृष्ठभूमि रहेगी जिससे कि आप 2024 को फोड़ पाएं और आपको अगर ये पहले पता लग जाता है तो आप आसानी से फोड़ पाएंगे। आइएगा स्टार्ट करते हैं। एएलपी टेक्नीशियन नोटिफिकेशन आया 2018 में, नेगेटिव मार्किंग थी एक बटे तीन की, तीन फरवरी को यह नोटिफिकेशन आया था। 18 से 28 साल एज ली गई है नोटिफिकेशन के हिसाब से। नोटिफिकेशन आपके सामने मैंने ये खोल रखा है जहां पर railway के एज क्राइटेरिया सब कुछ आपको बताए गए हैं। ये वही ऑफिशियल नोटिस है जिसके बारे में आपको जानकारी मैं दे रहा हूं। यहां साफ-साफ लिखा हुआ है 18 से 28 साल की उम-, उम्र है, 18 से 28 साल ली गई है। ठीक है, अगर मैं आगे बात करूं, कई बच्चों का बहुत बड़ा प्रश्न है कि सर टेक्नीशियन अलग से आएगी क्या या टेक्नीशियन इसके साथ ही आएगी। Railway के, railway के पास इतना पैसा नहीं है कि वो टेक्नीशियन की अलग से भर्ती कराए। वो हमेशा एएलपी और टेक्नीशियन को एक साथ देता आया है और आज भी देगा, मतलब अब की बार भी देगा। एक साथ ही सिलेबस होता है, एक जैसा ही पैटर्न होता है और बच्चे आप अपनी क्वालिफिकेशन के हिसाब से टेक्नीशियन और एएलपी की पोस्ट को चुनते हैं। सीबीटी वन और CBT two common for ALP and technician. CBT one और सीबीटी टू दोनों के लिए ALP, ALP, CBT one, CBT two, ALP और टेक्नीशियन दोनों के लिए कॉमन होता है, मतलब इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। सीबीएटी, एक सीबीएटी टेस्ट होता है जो कि आपको लास्ट में देना पड़ता है सीबीटी टू के बाद, लेकिन ये कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट केवल एएलपी के लिए होता है। यानी कि क्या मैं ये कह सकता हूं कि सीबीटी टू के बाद में टेक्नीशियन की जॉब लग जाती है, बस एक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बचता है। Very good. ए, अब वैकेंसी जब आई थी 2018 में, जब वैकेंसी आई थी तो एएलपी की आई थी 17,673, टेक्नीशियन की आई थी मात्र 8,829। काफी कम लग रही थी। उस नोटिफिकेशन को भी मैंने किया था क्योंकि मैं उस टाइम से आपकी तैयारी करवा रहा हूं। तो यहां पर मैं देख रहा था कि कुल मिलाकर 26,000 के करीब वैकेंसी आई थी, तो थोड़ा इतना मजेदार नहीं था, लेकिन ये वैकेंसी बाद में रिवाइज्ड भी हो गई। हां, एक दो महीने बाद ही रिवाइज्ड हो गई। 27,000 तो एएलपी की हो गई, तो सीधा 10,000 का उछाल आया। और टेक्नीशियन की पोस्ट आप देखेंगे 36,000 हो गई, तो टेक्नीशियन में भारी उछाल आया, यानी कि ये वैकेंसी 64,000 हो गई। तो इस बार टेक्नीशियन की पोस्ट कम आने की संभावना है, क्योंकि पिछले साल 2018 में पिछली बार जब वैकेंसी आई थी तब इन्होंने इसकी पोस्ट काफी दे दी थी। टोटल फॉर्म सत्ताईस, सैंतालीस लाख भरे थे, अवेयरनेस थोड़ी कम थी, लोगों ने फॉर्म भरे, 47 लाख लोगों ने फॉर्म उस टाइम भरे थे।
आगे बात करूंगा तो सीबीटी वन देखो 60 मिनट का होता है, 75 क्वेश्चंस आते हैं, math, reasoning, general science, general awareness, current affair ये आता है। 15 गुना बच्चों को लिया जाता है, यानी कि जब सीबीटी वन आप क्वालिफाई करोगे तो सीबीटी टू में 15 गुना, जैसे कि मान लो एएलपी की बात करता हूं तो एएलपी टेक्नीशियन को मिलाकर अगर मैं बात करूं तो यहां पर हो रही है करीबन इकसठ हजार के आसपास, तो इकसठ हजार से पंद्रह गुना वैकेंसी, मतलब पंद्रह गुना को सीबीटी टू में क्वालिफाई कर लिया तो CBT two qualify, CBT two में बच, वो, वो बैठेंगे बच्चे, ठीक है। सीबीटी वन अगस्त में हो चुका था, यानी कि फरवरी में आपका नोटिफिकेशन आया, अगस्त में आपका सीबीटी वन हुआ, नवंबर में आपका रिजल्ट आ गया। अब आते हैं कि सीबीटी वन कितने नंबर पे क्वालिफाई हुआ। एक वो एक चंडीगढ़ जोन का नाम सुना होगा आपने, चंडीगढ़ जोन एक ऐसा जोन होता है जिसकी कट ऑफ सबसे हाईएस्ट जाती है, यानी कि आप चंडीगढ़ जोन को थ्रेशोल्ड मान सकते हो कि यार इससे नीचे तो सिलेक्शन आपका हो जाना है। तो अब सीधा चंडीगढ़ जोन की कट ऑफ को जानते हैं कि चंडीगढ़ जोन की उस समय की क्या कट ऑफ रही। तो ये देखिए, पहले मैं बेंगलुरु जोन की बात कर लेता हूं। ये बेंगलुरु जोन का है, सीबीटी वन का रिजल्ट है। यहां बोला गया है कि भैया देखिए नॉर्मलाइज कट ऑफ मार्क्स दे रखे हैं first stage CBT for short listing for second stage CBT के लिए, मतलब जो सेकंड स्टेज में जो बच्चे जाएंगे उसके लिए शॉर्ट लिस्टेड किए गए हैं। असिस्टेंट लोको पायलट, मैं अभी एएलपी की ही बात कर रहा हूं क्योंकि ये सेशन एएलपी के लिए डेडिकेटेड मैंने बनाया है, टेक्नीशियन की बात मैं बाद में आपसे करूंगा। यहां बोला गया है असिस्टेंट लोको पायलट की जो भर्ती है उसकी मैकेनिकल डिपार्टमेंट, जैसे कि अलग-अलग डिपार्टमेंट में असिस्टेंट लोको पायलट है ऐसा बोला गया, इसकी जनरल की कैटेगरी में गई है यूआर की 45 नंबर कट ऑफ, ठीक है। आगे मैं और भी बात करता हूं, और भी है, देखो और भी दिखाते हैं। ये सारे टेक्नीशियन है, दिख रहा है आपको, ये सारी टेक्नीशियन की पोस्ट है, सारी टेक्नीशियन की पोस्ट है, टेक्नीशियन बहुत सारे होते हैं, तो ये तो ये हो गई, ठीक है। अब मैं आगे और कट ऑफ की बात करता हूं। ये कट ऑफ है चेन्नई की, ये चेन्नई की कट ऑफ है, ये भी उसी की है कि आपको सीबीटी वन में कितने नंबर चाहिए सीबीटी टू को करने के लिए। यहां पर देखिए assistant loco pilot electrical, assistant loco pilot mechanical, तो यहां पर 40 नंबर और 51 नंबर गई है, ठीक है। मैं जनरल की ही बात कर रहा हूं, बाकी आप अपनी देख सकते हैं अपने अकॉर्डिंगली, ठीक है। आगे मैं बात करता हूं पटना जोन की, तो पटना जोन में आपने कितना देखा सर, पटना जोन में कितनी गई है assistant loco pilot electrical mechanical की 40 और 47 नंबर, तो ये सीबीटी वन की कट ऑफ गई है। ये बात आप समझ में आ गई बात आपको? चलिए, ये सीबीटी वन की कट ऑफ गई है, बाकी टेक्नीशियन की है सारी। अब आते हैं दूसरे मुद्दे पर, ये अब आते हैं सीबीटी टू पर। सीबीटी टू क्या रहता है, सीबीटी टू क्या रहता है, जिसमें पार्ट ए में क्या होगा, part A used for merit. जो सीबीटी टू का पार्ट ए होता है, आप लोगों को पता है सीबीटी टू में पार्ट ए में क्या आता है, सीबीटी टू का एक पार्ट ए होता है। सीबीटी टू को दो हिस्सों में बांटा गया है, जिसमें पार्ट ए ही आपका खेल करेगा। पार्ट ए कौन सा वाला हिस्सा है, वो जो नॉन टेक्निकल वाला हिस्सा है। नॉन टेक्निकल वाला कैसा पैटर्न है, same to same CBT one वाला पैटर्न है, सेम पैटर्न है, सेम सिलेबस है, सब कुछ सेम है। तो यानी कि कहने का मतलब आपका नॉन टेक्निकल वाला जो पोर्शन है वो बढ़िया होना चाहिए।
अगर सीबीटी वन में अच्छे नंबर लेकर आओगे तो सीबीटी टू में क्वालिफाई हो जाओगे। सीबीटी टू में भी पार्ट ए में अगर अच्छे नंबर लेकर आओगे, यही मेरिट डिसाइड करेगा, क्योंकि पार्ट बी जो कि आपका ट्रेड वाला होता है वो क्वालिफाई होता है केवल और केवल, यानी कि आपको इस ट्रेड में केवल 35% मार्क्स लाने हैं, आप क्वालिफाई हो जाओगे। ये सभी कैंडिडेट के लिए है, सारे के सारे कैंडिडेट, यानी कि 35% लाने पड़ेंगे, एसटी हो या एससी हो या कोई और कैटेगरी हो, आपको 35% सीबीटी टू के पार्ट बी में लाने पड़ेंगे। हाँ, इसमें कोई भी रिजर्वेशन काउंट नहीं होता पार्ट बी में, ठीक है भैया। चलिए, ड्यूरेशन 90 मिनट की होती है, क्वेश्चन 100 आते हैं, पार्ट बी 60 मिनट का होता है, है ना, ठीक है। और क्वेश्चन आपके 75 आते हैं, ठीक है। और सीबीटी, सीबीटी टू का कौन से मंथ में हुआ था? जनवरी फरवरी में सीबीटी टू हो गया था और रिजल्ट मार्च में आ गया था। तो सीबीटी टू की कट ऑफ कितनी गई थी, अब उस कट ऑफ पर आते हैं। सीबीटी टू की कट ऑफ, तो आप जानते हैं सीबीटी टू की कट ऑफ चंडीगढ़ की कितनी गई थी। ये वो कट ऑफ है जहां से लोको पायलट आपके अगले स्टेज में जा रहा है। अगला स्टेज कौन सा है? CBAT, computer based aptitude test, CBAT. और कितने बच्चे लेते हैं ये लोग, कितने स्टूडेंट्स इन्होंने लिए? 8 गुना बच्चे लिए। कितने गुना बच्चे लिए? क्योंकि देखो, अच्छा सीबीटी टेक्नीशियन तो सेलेक्ट हो गया, टेक्नीशियन की तो जॉब लग गई, लेकिन यहां पर एएलपी के लिए 8 गुना बच्चे लिए जाते हैं जो कि कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए जाते हैं, जहां पर आपको पता होगा 42 नंबर लाने होते हैं, हर बैटरीज होती है ना वहां एक, एक एप्टीट्यूड टेस्ट होता है, वो मार्च मंथ अप्रैल में हो गया था। और एएलपी का जो सिलेक्शन होता है ना, एएलपी का जो सिलेक्शन होता है 70% नंबर सीबीटी टू के और 30% सीबीएटी के। तो यहां भी कौन रोल प्ले कर रहा है? तो मेन आप मुझे बताइए, मेन रोल कौन सा एग्जाम प्ले कर रहा है, आप खुद सोच के बताइए। तो यहां से यह कंक्लूजन निकल रहा है कि आपका जो सीबीटी टू का नॉन टेक्निकल वाला पार्ट है, पार्ट ए, ये मेरिट डिसाइडिंग पार्ट है। यहां जितने नंबर लाओगे, सीबीटी वन में जितने ज्यादा नंबर लाओगे, सीबीटी टू में आप बैठ पाओगे। सीबीटी टू में जितने नंबर लाओगे उसी से ही आपका एएलपी बनने का सपना पूरा हो जाएगा, क्योंकि 70% मार्किंग जुड़ती है। सर सबूत बताइए, सबूत दिखाता हूं आपको। यहां देखिए आप, तो यहां पर देखिए normalise cut off marks second stage computer test, ये, ये सेकंड स्टेज की है, सीबीटी टू की कट ऑफ है ये 59 नंबर, चंडीगढ़ जोन की 59 नंबर गई है। बाकी आप देख सकते हैं सर। इसके बाद, इसके बाद अगर मैं बात करता हूं इसकी, ये आ गई आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की। ये कौन सी कट ऑफ है मेरे दोस्तों? ये वो कट ऑफ है जिस पर आपको ज्वाइनिंग दे दी इन लोगों ने, जिस पर ही भाई ले जाओ ज्वाइनिंग, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने आ जाओ आप लोग। तो ये वो वाला पोर्शन है, ये वो वाली कट ऑफ है जहां पर आपको कट ऑफ मार्क्स दे दिया जो शॉर्ट लिस्ट हो गए। ये कट ऑफ कैसे बनी होगी? ये कट ऑफ सीबीटी टू के 70% नंबर से, और 70% कौन से वाले?
नॉन टेक्निकल वाले, टेक्निकल वाले से नहीं बनती है, नॉन टेक्निकल वाले पोर्शन से ही कट ऑफ बन रही है। वो क्वालिफाई करना है बस, सीबीटी टू का पार्ट बी क्वालिफाई करना है, सीबीटी टू का पार्ट ए का सत्तर परसेंट और जो सीबीएटी होता है एप्टीट्यूड टेस्ट उसका तीस परसेंट जुड़ता है, उसके बाद ये कट ऑफ बनती है। सर कट ऑफ कहां है? कट ऑफ नीचे नीचे आती है लोको पायलट की, ये देखिए असिस्टेंट लोको पायलट की कट ऑफ गई है सेवेंटी थ्री। ये फाइनल नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है, ये फाइनल नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ है जो आपको मैंने अभी बता दिया जनरल की। यहां आपका सिलेक्शन हो जाता है, यहां आप घर में मिठाई खिला सकते हैं, ये चल रही है बात। तो यहां से आपको मैंने पूरी ओवरव्यू दे दिया। क्या आपको ये अच्छा लगा मेरे द्वारा जो प्रेजेंट किया गया तरीका है? तो प्लीज मुझे बताइए, क्योंकि अभी तक आपको पता भी तो होना चाहिए ना कि जिस एग्जाम की अब तैयारी करवा रहा हूं मैं आप लोगों को, उस एग्जाम में क्या संघर्ष है, उस एग्जाम में कितनी मेहनत करनी है। अगर आप खो-, खोखले बनकर तैयारी करोगे ना तो तैयारी में मजा नहीं आएगा। आज आपको मैं ये पूरी चीजें इसलिए बता रहा हूं, वैसे मैं रेगुलर तीन बजे सेशन लेता हूं, यहां एएलपी का पेपर कराता हूं, रेगुलर चलता है Monday to Friday, Monday to Friday, Saturday Sunday इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो, ट्रिक्स की वीडियो आपके लिए लाता रहूंगा। लेकिन ध्यान रहे कि आज ये आपको क्लियर हो गया कि किस तरह का कंपटीशन है। यहां तक किसी को कोई दिक्कत? अब आते हैं आज की बात पर कि इस कंपटीशन में आप कैसे सेलेक्ट हो सकते हैं। आपको इतना आसान लग रहा है तो इतना आसान क्यों है, क्यों नहीं है इतना आसान सिलेक्शन लेना? आइए चलिए डिस्कस करते हैं। अब मैं बात करता हूं चौबीस, तेईस चौबीस की। ये तेईस चौबीस की बात करता हूं, यानी कि ये जो आने वाली भर्ती है उसकी बात करता हूं। Notification expected to release January and February 2024। Age को आप कंसीडर करवाते हो तो एक जुलाई 2024 से मैं कंसीडर करूंगा, जैसे कि मैंने 2018 में देखा था। पूरा एक्सपेक्टेड वैकेंसीज बीस हजार से ज्यादा एएलपी की आएंगी और पांच हजार से ज्यादा टेक्नीशियन की आएंगी। ये नोटिफिकेशन वाली वैकेंसीज हैं। उसके बाद अगर रिवाइज ये करते हैं तो उसमें मुझे नहीं पता है, ठीक है। Final year result awaiting candidate will not be able to apply. ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था जिसमें बहुत सारे बच्चों ने कॉल किया। ये साफ साफ बता देता हूं कि आप अगर अपीयरिंग कैंडिडेट हैं या फाइनल ईयर के कैंडिडेट हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। हाँ, अप्लाई नहीं कर सकते अगर आप फाइनल ईयर के कैंडिडेट्स हैं या आप अपीयर कर रहे हैं या आपकी अभी अगले साल डिग्री आएगी या आप अभी आईटीआई कर रहे हैं तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। क्लियर है, समझ में आ गई बात आपको? चलिए आते हैं हाई कंपटीशन क्यों है 2024 में। हाई कंपटीशन के रीजन जान लीजिए और आप एग्री करेंगे तो कमेंट जरूर करिएगा कि यस सर हम डेफिनेटली एग्री हैं। रीजंस, रिपीटर कैंडिडेट अवेलेबल हैं जो 2018 वाले हैं जिनका नहीं हुआ था वो अवेलेबल हैं अभी भी।
पांच साल का गैप हो चुका है तो नए कैंडिडेट काफी आ चुके हैं और मिनिमम साठ लाख फॉर्म भरने की संभावना है। पहले बयालीस लाख भरे गए थे, अब साठ लाख फॉर्म भरने की पूरी पूरी संभावना है। हाई कंपटीशन है क्योंकि एसएससी एग्जाम्स की बहुत ज्यादा भर्तियां आई थी, सबका सिलेक्शन तो हुआ नहीं था, वो बच्चे भी ताक में बैठे हैं कि एएलपी आएगा मैं भरूंगा। अफोर्डेबल एजुकेशन हो चुकी है कोरोना के बाद में, हर किसी के पास आपको पता है पढ़ने के लिए चांसेस हैं, हर यूट्यूब चैनल पे क्लासेस चलती हैं, तो ये कहानी भी बहुत ज्यादा प्ले हो रही है। लेकिन ये एक नेगेटिव पॉइंट भी है, उससे बच्चा पूरी तैयारी कर भी नहीं पा रहा है। चलिए, no hope of new vacancies after 2024। 2024 के बाद कोई भी चांस नहीं है। आ, मतलब एक कहते हैं ना आशा खत्म हो जाती है क्योंकि गवर्नमेंट का काम हो जाता है अपना अपना और उसके बाद आशा खत्म। हाँ, यही 2024 है जब आ सकती है, क्योंकि इसमें उनका भी कुछ अपने तरफ से योगदान रहता है। So everyone will get their best chance in this, मतलब हर किसी को अपना बेस्ट चांस तलाशना है और अब अपनी कमर कस लेनी है। मैं ये वीडियो इस मोटिवेशन के साथ भी कर रहा हूं कि इस बार मत चूकना चौहान, ये ध्यान रखना मेरे भाई, ठीक है। साथ के साथ एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा, और एज रिलैक्सेशन नहीं मिलता है तो मैं आपके लिए कह सकते हैं ना कि खुला खड़ा हूं, मैं अब लड़ सकता हूं आपके लिए। एज रिलैक्सेशन सबसे बड़ा मुद्दा है और यहां पर एज रिलैक्सेशन हमें चाहिए। उसके लिए अगर नहीं आ, दे देते हैं, अगर हमारी बात पहले पहुंच जाती है अच्छी बात है, नहीं देते हैं मैं खड़ा हूं, बेफिक्र होकर खड़ा हूं, लेकिन एज रिलैक्सेशन चाहिए, पांच साल का चाहिए कम से कम, ठीक है, पांच साल का चाहिए। हाँ, अगर नहीं देते हैं तो ये फिर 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 होगा, फिर मतलब आप कुछ भी करिए, फिर आगे तक चीजें चलेंगी, चीजें होंगी भी, ठीक है, फिर लेटर भी लिखे जाएंगे क्योंकि ये गलत है, ये डेफिनेटली गलत है, एज रिलैक्सेशन हमें चाहिए। तो ये एल, एएलपी 2024 की रही बात, पूरी की पूरी जानकारी मेरे द्वारा आपको दी गई है, पैटर्न आपको मैंने पहले ही क्लियर कर दिया है, आपकी तैयारी भी चल रही है, आरआरबी बैच आप ज्वाइन करिए, मैं कहता हूं इससे बेहतरीन बैच नहीं है कोई भी, railway रिकॉर्ड ब्रेकिंग बैच अपनी application quick tricks by Sahil sir पर मिल रहा है। जिन भी छात्रों को तैयारी करनी है 18 तारीख से पहले पहले जुड़ जाना, 18 तक का ऑफर चल रहा है, आप हेल्प वन डबल जीरो लगाओगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है, सारी पीडीएफ वीडीएफ सब मिलेंगी बढ़िया तरीके से। हेल्प वन डबल जीरो लगा देना 18 तारीख तक, अप्लाई करके जुड़ जाना जिनको जुड़ना है। युद्ध की तैयारी युद्ध से पहले की जाती है, सुबह भी मैंने आपको पूरा बता दिया है। सभी बच्चे इंडिविजुअल बैच भी ले सकते हैं और बढ़िया तरीके से अपनी एप्लीकेशन पर जुड़ सकते हैं। टेस्ट सीरीज के लिए टेस्ट सीरीज की एप्लीकेशन है, क्विक ट्रिक्स टेस्ट सीरीज, वहां से टेस्ट सीरीज मिल जाएगी आपको। और अपनी जो ये कोर्स है ये मिलेगा आपको quick tricks by Sahil sir application पर। कहां पर मिलेगा? Quick tricks by Sahil sir application पर। तो भैया जो भी स्टूडेंट तैयारी करना चाहते हैं और अच्छी तैयारी करना चाहते हैं वो जरूर जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो रेगुलर फ्री क्लासेस हैं वो भी आप लोगों के लिए चालू कर दी गई हैं। रेगुलर जो क्लास होती है वो मंडे टू फ्राइडे रेगुलर जो क्लासेस होती हैं, जो फ्री क्लासेस हैं, वो मंडे टू फ्राइडे होती हैं आपके लिए। मंडे टू फ्राइडे दोपहर में तीन बजे, यानी कि इसी वक्त होती हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, तो ये पूरी की पूरी कहानी है। अच्छा, ये वीडियो कैसी लगी आप लोगों को, इंफॉर्मेटिव लगी या नहीं लगी, कमेंट करके बताइए। किसी भी तरह का कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट करिए। आपकी किसी भी तरह का कोई भी सजेशन हो नीचे मेंशन करिए। मैं आप लोगों की तैयारी को बेहतर करवा रहा हूं, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। नए स्टूडेंट पढ़ाई करें, अच्छे से पढ़ाई करें, मौका है, बैच बना दिया है, ज्वाइन करना है, ट्रस्ट के साथ ज्वाइन करिए, सिलेक्शन की तैयारी करते हैं। सर इस बार कट ऑफ कितना जाएगा? आदर्श कम से कम नहीं तो कम से कम आप अपना 80 का मान के चलिए, 80 के लिए तैयारी करिए आप, 80 नंबर के लिए तैयारी करिए आप। ठीक है सर, बीएससी होगा उसमें हो जाएगा। All the best, take care. Video को दबाकर शेयर करिए, बहुत इंफॉर्मेटिव वीडियो है और इस बार आपका सेफ स्कोर कम से कम 80 के लिए आप तैयारी करिए। मैंने आपको सारी चीजें बताई हैं, आप बैच में जरूर जुड़े। RRB batch one of the best batch है आपके सिलेक्शन के लिए, एएलपी के लिए। All the best, take care, love you all.